नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. So friends, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कोई भी transformer है या फिर कोई भी ELECTRICAL इक्विपमेंट डिवाइस है जिसका Rating KVA में है या किलोवाट में Rating करे, वो कैसे पता करेगा और वो कैसे हम डिसाइड करेंगे, उसके बारे में ये वीडियो है। तो अगर कोई इंटरव्यूअर आपको पूछ ले कि भाई transformer का Rating KVA में क्यों होता है, किलोवाट में नहीं होता, या तो फिर कोई भी इक्विपमेंट है जिसका Rating KVA में करे या किलोवाट में करे तो वो कैसे डिसाइड करेगी, उसके बारे में हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस, पहले हम बात करते हैं कि कोई भी ELECTRICAL इक्विपमेंट है जो ELECTRICAL पावर को प्रोड्यूस करने का काम करती है या तो फिर ELECTRICAL पावर को ट्रांसफर करने का काम करती है, ऐसी जो भी डिवाइसेस है वो सभी KVA में रेटेड रहती है। मतलब कि फॉर एग्जांपल अगर बात करें तो जनरेटर, तो जनरेटर क्या करती है कि जनरेटर जो है वो पावर को प्रोड्यूस करने का काम करती है, transformer जो पावर को ट्रांसफर करने का काम करती है, स्टेबलाइजर जो है वो वोल्टेज को आउटपुट में स्टेबल रखने का काम करती है, प्लस यूपीएस जो है वो क्या करती है कि पावर को आउटपुट में अनइंटरप्ट नहीं होने देगा, ऐसा काम करती है। तो ये हर डिवाइसेस है वो क्या है गाइस कि कोई ELECTRICAL पावर को जनरेट कर रही है या तो फिर ट्रांसफर कर रही है, ये सब ऐसी डिवाइसेस है। तो ये सब डिवाइसेस है उसको ऑलवेज KVA में रेटेड किया जाएगा, क्योंकि गाइस ये जो कोई ये सब डिवाइस अगर आप देखोगे तो ये डिवाइस ऐसी है कि जिसका खुद का लोड नहीं है, वो खुद एज अ लोड नहीं है, वो क्या करती है कि लोड को सप्लाई कर रही है और इंटरमीडिएट डिवाइस है कि भाई लोड तक पहुंचाने के लिए, पावर पहुंचाने के लिए ये सब काम करती है, खुद लोड नहीं है डिवाइसेस। तो जो डिवाइसेस खुद लोड नहीं है, सिर्फ पावर को लोड तक पहुंचाने का काम करती है, वैसी डिवाइसेस को KVA में रेटेड किया जाता है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं तो किसी डिवाइसेस को किलोवाट में रेटेड किया जाए उसके बारे में। तो गाइस जो भी डिवाइसेस है जो as a input electrical energy ले रही है बट उसका जो आउटपुट है वो ELECTRICAL एनर्जी नहीं है, कोई दूसरी एनर्जी है। फॉर एग्जांपल induction motor, तो इंडक्शन मोटर क्या है कि वो चलती तो उसका इनपुट सप्लाई तो ELECTRICAL ही है, उसका इनपुट तो ELECTRICAL पावर ही है, बट उसका आउटपुट जो है वो मैकेनिकल है। सेम वेज हीटर, हीटर क्या है कि हीटर का इनपुट जो होगा ELECTRICAL होगा बट आउटपुट है वो हीटिंग एनर्जी है। लाइटिंग में भी ऐसा ही कि इनपुट ELECTRICAL है, आउटपुट जो है वो लाइट एनर्जी है। तो जो भी डिवाइसेस ऐसे डिवाइसेस है जिसका आउटपुट जो है वो ELECTRICAL नहीं है, वो ELECTRICAL सप्लाई को एज इनकमिंग ले रही है और दूसरी एनर्जी में ELECTRICAL एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करके ELECTRICAL एनर्जी को लॉस्ट कर रही है, ऐसी जो भी डिवाइसेस है उसको हम ऑलवेज किलोवाट में रेटेड करेंगे। तो I hope guys कि आप समझ गए कि जो भी ELECTRICAL इक्विपमेंट है वो दो टाइप के ELECTRICAL इक्विपमेंट रहते हैं, एक को हम KVA में रेटेड करेंगे और दूसरे को हम किलोवाट में रेटेड करेंगे। अब KVA में जो रेटेड करेंगे वो क्या करती होगी, ELECTRICAL एनर्जी को जनरेट कर रही होगी या तो फिर ट्रांसफर करने का काम कर रही होगी। ऐसी जो भी डिवाइसेस है उसको हम ऑलवेज KVA में रेटेड करेंगे और किलोवाट में किसे रेटेड करेंगे कि जो भी डिवाइसेस है वो एज अ लोड यूज हो रही है, मतलब कि एंड लोड है जहाँ पे इनकमिंग ELECTRICAL एनर्जी है, बट जो आउटगोइंग है वो कोई और एनर्जी है, मतलब कि यहाँ पे ELECTRICAL एनर्जी की जो लाइफ है वो खत्म हो जाती है और दूसरी एनर्जी है वो बर्न कर रही है, वैसी डिवाइसेस है उसको हम ऑलवेज किलोवाट में रेटेड करेंगे। तो आई होप आप समझ गए गाइस कि अगर अब आपको कोई भी इंटरव्यूअर पूछ ले कि भाई हीटर जो है उसको आप किस में रेटेड करोगे, तो आपको पता चल जाएगा कि भाई हीटर जो है वो ELECTRICAL एनर्जी रही और आउटपुट जो है उसका हीटिंग में है, तो वो किलोवाट में ही हमें रेटेड करना है। उस हिसाब से आप कंपेयर कर सकते हैं। वो आई होप कि आप समझ गए होंगे कि ये दो चीज़ें कैसे आप कंपेयर कर सकते हो कि KVA में किसको रखे और किलोवाट में किसको रखे। अगर कहीं अब आपको कोई ELECTRICAL इंटरव्यू देने जाए और आपको पूछ ले कि भाई TRANSFORMER है उसको KVA में क्यों रेटेड किया रहता है, उसको किलोवाट में क्यों रेटेड नहीं किया जाता, तो आप एक जो मैंने अभी आपको आगे बताया वो भी बता सकते हो। और दूसरा एक जहाँ पे सब जगह पे अगर देखोगे कि बुक में या तो फिर वीडियोस में, काफ़ी वीडियोस में या तो फिर कहीं पे ब्लॉग में यहाँ पे पढ़ा होगा, तो उसमें जो आंसर दिया है कि भाई TRANSFORMER में जो लॉसेस होते हैं वो core loss and copper losses होते हैं, जो पावर फैक्टर के रिलेटेड नहीं है, उसी की वजह से हमको उसको KVA में रेटेड करते हैं। तो चलो वो क्या एक्चुअली उसका मीनिंग क्या होता है उसके बारे में अब बात करते हैं। तो गाइज ये आप देख रहे हो, फॉर एग्जांपल सपोज समझिए कि ये एक TRANSFORMER है। अब ये TRANSFORMER का जो इनकमिंग सप्लाई है वो गाइस क्या है कि इनपुट जो है वो ELECTRICAL है, कुछ वोल्टेज इनकमिंग आ रहा है, और TRANSFORMER का आउटगोइंग है वो भी क्या होगा इसकी जिस हिसाब से ये स्टेप अप या स्टेप डाउन जो TRANSFORMER होगा उस हिसाब से आपको आउटपुट में वोल्टेज मिलेगा। तो अब गाइस क्या है कि सपोज आप समझिए कि ये TRANSFORMER के साथ कुछ भी लोड कनेक्टेड नहीं है, ये नो लोड पे चल रहा है, तो इसका मतलब गाइस क्या होगा कि ये TRANSFORMER जो है वो इनपुट में से कितना पावर लेगा, जितना इसके अंदर लॉसेस हो रहा है उतना ही पावर वो इनकमिंग में चलता है, क्योंकि ये TRANSFORMER डिवाइस ऐसी है कि वो कुछ फंक्शन नहीं कर रही है, मतलब कि उसका कुछ खुद का लोड नहीं है। लोड किसका रहता है कि इसके साथ जो डिवाइस कनेक्टेड रहती है, जो लोड कनेक्ट किया है उसका लोड TRANSFORMER पे आता है। TRANSFORMER एज अ लोड काम नहीं कर रहा है। तो क्या है कि अगर TRANSFORMER के आउटपुट में आपने कुछ लोड ही नहीं कनेक्ट किया है तो TRANSFORMER सिर्फ इतना ही पावर इनपुट में से लेगा कि उसके अंदर जो मैग्नेटिक कोर है, उसके अंदर जो मैग्नेटिक कोर है, उस मैग्नेटिक कोर में जो फ्लक्स प्रोड्यूस होने के लिए जो उसको सप्लाई चाहिए वो सप्लाई को बोलते हैं हम कोर लॉस बोलते हैं। तो वो कोर लॉस जो सब पावर चाहिए उसको उतना पावर लेगा, प्लस जो मैग्नेटिक कोर पे उस पर वाइंडिंग किया होगा, प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग, तो उसके लिए जो कॉपर, जो कॉपर वाउंड किया है उसका खुद का रेजिस्टेंस होगा, और वो रेजिस्टेंस में से वो जो रेजिस्टेंस है उसकी वजह से वो आई स्क्वायर आर लॉसेस होते हैं, यानी कि उसका कॉपर लॉसेस होते हैं। जो कॉपर लॉस होते हैं।
वो लॉसेस को मीट करने के लिए उसको जो ELECTRICAL पावर चाहिए वो पावर ही सिर्फ वो इनकमिंग में से लेगा, जब TRANSFORMER के आउटपुट में कुछ लोड कनेक्ट नहीं, नहीं है तब। तो गाइस अब क्या हुआ कि ये जो कोर लॉसेस जो है वो कोर लॉसेस क्या है कि एक बार फिक्स हो जाता है कि TRANSFORMER बन गया तो इसका कोर लॉस फिक्स हो गया, तो वो आपके पास कुछ अमाउंट ऑफ पावर आ गया। और ये जो कॉपर लॉस है वो भी गाइस क्या है कि TRANSFORMER का मैक्सिमम करंट कितना है वो आपको पता चल जाएगा, और मैक्सिमम करंट इंटू आप, आप आर कर दोगे तो वो कॉपर लॉस भी आपको कुछ मिल जाएगा। तो maximum copper loss and maximum आपका कोर लॉस वो दोनों आपके पास आ जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा भाई TRANSFORMER में मैक्सिमम लॉस कितना हो रहा है, कि TRANSFORMER का मैक्सिमम लॉस कितना हो रहा है। और आपको पता चल गया है कि भाई TRANSFORMER का मैक्सिमम लॉस इतना है, तो TRANSFORMER जब कोई लोड के साथ कनेक्टेड नहीं होगा तब उतना ही वो लॉस करेगा, वो आपको पता चल गया। तो इसीलिए अब उसके ऊपर कोई पावर फैक्टर की दूसरी कोई कंडीशन नहीं आने वाली, उसके ऊपर पावर फैक्टर का कोई डिपेंडेंट नहीं है, क्योंकि पावर फैक्टर क्या है कि गाइस एंड लोड का होता है, ये कोई एंड लोड नहीं है, ये सिर्फ पावर को ट्रांसफर करने का काम करती है। तो गाइस अगर आप इसके आउटपुट में सभी इंडक्टिव लोड कनेक्ट कर दोगे तो ये इंडक्टिव मतलब कि लेगिंग पावर फैक्टर में TRANSFORMER चलने लगेगा। अब अगर आप इसके आउटपुट में सभी रेजिस्टिव लोड कनेक्ट कर दोगे तो ये यूनिटी पे चलने लगेगा। अगर इसके ऊपर आप कैपेसिटिव सभी लोड कनेक्ट कर दोगे तो ये लीडिंग में चलने लगेगा। मतलब कि इसका जो पावर फैक्टर है, TRANSFORMER का जो भी पावर फैक्टर है वो ऑलवेज लोड पे डिपेंड रहता है कि किस नेचर का लोड है। तो गाइस यहाँ पे क्या है कि TRANSFORMER जो है वो नो लोड में है, तो नो लोड में इसका मतलब कि उसका पावर मैक्सिमम पावर लॉस जो है कॉपर लॉस और आयरन लॉस वो आपको पता है, कॉपर लॉस और आयरन लॉस आपको पता है। तो फिर क्या है कि इसीलिए कि इसका जो पावर फैक्टर से कुछ रिलेशन नहीं, इसका सिर्फ रिलेशन जो है, इसका Rating का जो रिलेशन है तो वो क्या होता है कि इसकी हम वोल्टेज इंटू करंट पे ही इसको डिजाइन करते हैं, क्योंकि इसका जो पावर फैक्टर जो है वो लोड का होता है, और TRANSFORMER में जो लोड कनेक्टेड होगा वो हमें पता नहीं होगा, TRANSFORMER को भी नहीं पता होगा, जब डिजाइन करोगे तभी नहीं पता होगा कि भाई TRANSFORMER पे कितना इंडक्टिव लोड आने वाला, कैपेसिटिव लोड आने वाला। तो वो सब क्या है कि वो बाद की बात है कि वो लोड कौन सा कनेक्ट होगा, बट नो लोड में उसके ऊपर कोई पावर फैक्टर की इफेक्ट नहीं है, सिर्फ उसका वोल्टेज और करंट पे ही उसका डिजाइन होता है। इसीलिए वोल्टेज इंटू अगर आप करंट करोगे तो वो वीए होता है, एपरेंट पावर। और ये K is equal to guys हम क्या करते हैं कि ये एक यूनिट है जो लार्जर यूनिट को, मतलब स्मॉलर यूनिट, अगर लंबा यूनिट है वन थाउजेंड वी ए है तो उसको एक आपका स्मॉलर यूनिट में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, तो इसीलिए इसको K लगाया रहता है। तो इसीलिए कि जब TRANSFORMER को हम डिजाइन करते हैं तब हम सिर्फ वोल्टेज इंटू करंट ये दो चीज़ ही देखते हैं, पावर फैक्टर कंसीडर नहीं करते। इसीलिए TRANSFORMER का जो Rating होता है वो ऑलवेज KVA में रहता है। आप इस तरीके से आंसर दे सकते हो। अगर अब हम नेक्स्ट गाइस बात करें कि इंडक्शन मोटर की, अब एक लोड की बात कर लेते हैं, लोड में इंडक्शन मोटर लेते हैं, तो इस इंडक्शन मोटर की आप नेम प्लेट देखोगे तो अब जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि इंडक्शन मोटर की ऑलवेज नेम प्लेट में पावर फैक्टर लिखा होगा, क्योंकि गाइस ये क्या है कि ये आर प्लस एल मतलब कि रेजिस्टिव प्लस इंडक्टिव नेचर का लोड होता है, तो इसका जो पावर फैक्टर है वो ऑलवेज लैगिंग में रहेगा। तो क्या है कि जब भी इंडक्शन मोटर हम बनाते हैं तो हम क्या करते हैं कि उसका जो रेटेड वोल्टेज, उसमें जो रेटेड करंट फ्लो होगा प्लस पावर फैक्टर भी कंसीडर करते हैं, तो voltage into current into power factor consider करते हैं, तो इसीलिए ये किलोवाट में बन जाता है। इसीलिए हम ऑलवेज जो भी लोड हो उसको किलोवाट में कंसीडर करते हैं, क्योंकि कोई भी ELECTRICAL लोड हो वो कुछ ना कुछ पावर फैक्टर पे डिपेंड, कुछ ना कुछ पावर फैक्टर उसका होगा ही। कि अगर वो हीटर लोड है, हीटिंग लोड है, तो हीटिंग लोड है तो क्या है कि उसके अंदर गाइस क्या है कि रेजिस्टिव लोड होगा, तो वो रेजिस्टिव लोड होगा तो उसका पावर फैक्टर है वो यूनिटी के अराउंड रहेगा। इंडक्टिव लोड होगा, प्योरली इंडक्टिव लोड होगा तो क्या होगा कि उसका पावर फैक्टर होगा वो लेगिंग में होगा। अगर प्योरली कैपेसिटिव लोड होगा तो उसका पावर फैक्टर ऑलवेज लीडिंग में होगा। तो गाइस क्या है कि जो ELECTRICAL लोड होता है वो क्या होता है, रेजिस्टिव प्लस इंडक्टिव और रेजिस्टिव प्लस कैपेसिटिव उस नेचर का होता है। तो कुछ ना कुछ पावर फैक्टर पे ये जो एंड डिवाइस होती है, जो ELECTRICAL लोड होते हैं और चलता है, तो उस टाइम पे हमें क्या करना पड़ता है इसकी पावर फैक्टर को कंसीडर करना पड़ता है, वोल्टेज को और करंट को, तीनों चीज़ को कंसीडर करते हैं हम जब वो डिवाइस बनाते हैं तब, तो उसी की वजह से हम उसको ऑलवेज किलोवाट में रेटेड करते हैं, क्योंकि voltage into current into power factor is equal to होता है वोट, यानी कि किलोवाट। तो I hope guys सब समझ गए होंगे कि TRANSFORMER को क्यों KVA में डिजाइन करता किया जाता है और रेटेड किया जाता है, और कोई भी ELECTRICAL लोड है उसको किलोवाट में क्यों रेटेड किया जाता है। तो I hope अगर गाइस आपका ये, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक हम आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।